नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine जिसका नाम है दोस्तों Bryta Carb. Bryta Carb हमारे शरीर में कहां कहां असर करती है, किन किन बीमारियों में हम इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं, किस पोटेंसी में हमें इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, कि हमें 30 पोटेंसी में, कब हमें 200 पोटेंसी में और कब हमें 1 एम पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, कब हमें इस मेडिसिन का रिपीटेशन करना चाहिए, किस किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। आज की इस वीडियो में आपको Bryta Carb मेडिसिन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। सबसे ज्यादा मात्रा में इसका यूज बच्चों में किया जाता है और बुजुर्गों में इस मेडिसिन का सबसे ज्यादा मात्रा में यूज किया जाता है। यदि आप बच्चों में इस मेडिसिन का यूज कर रहे हैं तो कुछ ऐसी मेडिसिन होती है जिसके साथ इसकी तुलना की जाती है, जिसके साथ डिफरेंशियंस किया जाता है, तब हमें Baryta carb medicine, selection of medicine और सिलेक्शन ऑफ पोटेंसी का सिलेक्शन करके इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें, मेडिसिन को अच्छी तरह से समझें और मेडिसिन का यूज करके अपनी प्रॉब्लम्स को पूरी तरह से ठीक करें। तो चलिए देर न करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं, यदि आप हमारे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि सभी लेटेस्ट मेडिसिन की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, यदि आप किसी लॉन्ग टर्म डिसीज से सफर कर रहे हैं, उससे रिलेटेड आप मेडिसिन की जानकारी चाहते हैं तो रेड कलर की बटन दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर सकते हैं और रात्रि साढ़े आठ बजे हमारी लाइव क्लिनिक जरूर ज्वाइन करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, Bryta Carb की मेडिसिन के बारे में हम जानकारी देते हैं आपको। बेलमार्क की नोट सिम्टम की यदि हम बात करें तो यह बच्चों में बहुत ही अच्छा असर करती है और बुजुर्गों में यहाँ काफी अच्छे रिजल्ट इसमें देखने को मिलते हैं और युवाओं में भी इसके अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। तीनों कंडीशन में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि हम बेलमार्क की नोट सिम्टम की बात करें, शॉर्ट फॉर्म में आपको बताता हूं, इसका जो बच्चा होता है मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से बहुत ही ज्यादा कमजोर होता है। तो इसका बेलमार्क की नोट सिम्टम है Bryta Carb का। यदि मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से बच्चा यदि कमजोर है तो उसे हमें Bryta Carb मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। तीन मेडिसिन के साथ इसका कंपैरिजन किया जाता है। पहले नंबर पे आता है Bryta Carb, दूसरे नंबर पे आता है कैल्केरिया कार्ब और तीसरे नंबर पे आती है साइलीशिया। इन तीनों मेडिसिन के साथ कंपैरिजन करके बच्चे को Bryta Carb मेडिसिन देने की आवश्यकता होती है। चलिए तुलना, तुलना करते हैं। पहले नंबर पे आता है दोस्तों कैल्केरिया कार्ब की यदि हम तुलना करें तो कैल्केरिया कार्ब का जो बच्चा होता है मोटा ताजा थुलथुला होता है और बच्चे के सिर में बहुत ज्यादा पसीना आता है। इसका जो सिर होता है काफी बड़ा होता है और हाथ पैर दुबले होते हैं और शरीर से बहुत ज्यादा थुलथुला में बच्चे देखने को मिलता है और शारीरिक जो बुद्धि होती है, मानसिक बुद्धि होती है, वह कमजोर होती है कैल्केरिया कार्ब की। बात करें दोस्तों साइलिशिया की, साइलिशिया का जो बच्चा होता है बहुत ही ज्यादा दुबला पतला होता है, सिर उसका बड़ा होता है, मानसिक रूप से भी कमजोर होता है, शारीरिक रूप से भी कमजोर होता है, उसका सिर बड़ा होता है, सिर पे बहुत ही ज्यादा पसीना आता है और पैर में भी बहुत ज्यादा पसीना आता है और बदबूदार पसीना आता है। काय में? साइलिशिया में। इसके साथ हम इसकी तुलना करते हैं। तीनों मेडिसिन मैं आपको बता रहा हूं। नेक्स्ट नंबर पे आती है Bryta Carb. Bryta Carb का जो पेशेंट्स होता है वह शारीरिक रूप से भी कमजोर होता है और मानसिक रूप से भी कमजोर होता है। देखने में बहुत ज्यादा दुबला पतला होता है, ऐसा देखने में इस तरह से लगता है कि उसको कोई सूखा रोग लग गया हो।
हमेशा भूख भूख चिल्लाते रहता है और जब भी उसे खाना दिया जाए तो खाना नहीं खाता। इस तरह के बेलमार्क की नोट सिम्टम हमें Bryta carb में देखने को मिलते हैं। साइलिशिया और कैलकेरिया कार में भी जो बच्चे को पसीना आता है वह हेडेक में, सिर में सबसे ज्यादा पसीना आता है और साइलिशिया का जो बच्चा होता है उसका पसीना बहुत ज्यादा स्मेल करता है। इन तीन मेडिसिन के साथ मैंने आपको कंपैरिजन बता दिया है कि कब किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। अब जानकारी मैं आपको वीडियो के लास्ट में दूंगा किस तरह से आपको पोटेंसी का सिलेक्शन करना चाहिए, किस तरह से आपको मेडिसिन रिपीटेशन करना चाहिए। और वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि और भी Bryta carb के लक्षण को हम देखकर बच्चे को मेडिसिन दे सकते हैं, बुजुर्गों को मेडिसिन दे सकते हैं, किस तरह से मैनेज करना चाहिए। मैंने आपको तीन मेडिसिन बता दी है। यदि टॉन्सिल से आप बहुत ज्यादा परेशान हैं तो टॉन्सिल में भी आप बहुत ही अच्छा काम करती है। टॉन्सिल में किस किस मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। देखिए, जब भी आप बच्चों में मेडिसिन दे रहे हैं तो बच्चे को आपको सिलेक्शन करना चाहिए कि बच्चा किस पोटेंस, किस मेडिसिन का है, क्या सही में उसे Bryta carb medicine देने की आवश्यकता है, क्या साइलिशिया हमें देना चाहिए, क्या हमें कैलकेरिया कार्ब मेडिसिन देना चाहिए। तो मैंने आपको बताया, आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि किस तरह से हम तुलना कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं Bryta carb medicine की। Bryta carb का वेलमार्क की नोट सिम्टम है, यह मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से दोनों से यह बहुत ही ज्यादा कमजोर होता है। अनदर हम बच्चे की बात करें तो वह चंट और चालाक होते हैं, मानसिक रूप से भी और शारीरिक रूप से भी। यह उसके जस्ट अपोजिट होता है, ना ही मानसिक रूप से भी इसका डेवलप होता है, ना मानसिक डेवलप होता है, माइंड इसका डेवलप होता है, ना शारीरिक डेवलप होता है। दुबला पतला सूखा रोग जब लग गया हो, इस तरह से बच्चा दिखेगा और बच्चा यदि हमेशा मानसिक रूप से भी बहुत ही कमजोर होगा। अब बात कर लेते हैं, चाहे बुजुर्ग भी हो और बच्चों की तरह हरकत कर रहे हो तो आप समझ जाइएगा कि यह बच्चा, यह जो हमारे घर में बुजुर्ग है उन्हें क्या Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। कुछ लेडीज और कुछ गर्ल्स ऐसी होती है जो 18 साल की हो जाती हैं फिर भी बच्चों की तरह हरकतें करती है, तो उन्हें Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। ना ही उनका मानसिक ब्रेन डेवलप हो पाता है और ना ही शारीरिक रूप से वह डेवलप हो पाती है और बच्चों की तरह उनका स्वभाव हो जाता है, बच्चों की तरह वह हरकतें करती है। तो उस कंडीशन में पेशेंट्स को Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। वेलमार्क की note symptom of this Baryta carb, चाहे बच्चे हो चाहे बुजुर्ग हो चाहे यंग एज में यहाँ लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं तो Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। यानी कि आमतौर पे शुद्ध और हिंदी भाषा में हम कहें, ना ही शारीरिक रूप से बच्चा डेवलप हो पाता है, ना ही मानसिक रूप से। यदि बुजुर्ग भी और बड़े भी बच्चों की तरह हरकतें करते हैं तो उसे Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। यह आप बात माइंड में बिठा लीजिएगा। मैंने आपको सिंपल बताया। अब चलते हैं सिम्टम की तरफ कि और क्या सिम्टम हमें Bryta carb में देखने को मिलते हैं और बच्चों में भी किस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं, बुजुर्गों में भी और किस तरह के लक्षण देखने को मिलते हैं।
टॉन्सिलाइटिस के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। Bryta carb का जो बच्चा होता है, ज्यादातर उन्हें टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम होती है। वीक इम्यूनिटी होने के कारण ना मानसिक डेवलपमेंट होता है, ना शारीरिक डेवलपमेंट होता है। वीक इम्यूनिटी हो जाती है और वीक इम्यूनिटी के कारण टॉन्सिलाइटिस की समस्या के कारण बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं, चाहे बड़े हों, चाहे बुजुर्ग हो, चाहे बच्चे हो, उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। टॉन्सिल में जरा सी ठंड लगने के कारण वह टॉन्सिल सूज जाते हैं। सूजने के कारण वहां पे बहुत ज्यादा रेडनेस टॉन्सिल हो जाते हैं, बहुत ज्यादा निगलने में बहुत ज्यादा परेशानी होती है और टॉन्सिल से कई केस में पस का डिस्चार्ज होने लगता है। तो उस कंडीशन में Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। तीन मेडिसिन के साथ इसकी तुलना की जाती है। पहले नंबर पे आती है हिपरसल, दूसरे नंबर पे आती है कैमेमिला और तीसरे नंबर पे आती है Bryta carb. Bryta carb में भी जरा सी ठंड लगने के कारण पेशेंट्स को टॉन्सिल सूज जाते हैं और हिपरसल में भी जरा सी ठंड लगने के कारण टॉन्सिल सूज जाते हैं। या दोनों लक्षण हमें Bryta carb में और सल्फ में देखने को मिलते हैं, पर उसमें डिफरेंस यह देखने को मिलता है, पस का जो डिस्चार्ज होता है वह हिपर सल्फ में देखने को मिलता है, Bryta carb में देखने को नहीं मिलता। यदि इसमें बार बार टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम होती है तो पेशेंट्स को Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। Well mark key note symptom of this Baryta carb. Baryta carb का जो पेशेंट्स होता है बहुत ज्यादा चिली होता है, वह ठंड को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करता करता। इस बात का विशेष ध्यान रखें। जिस तरह से आयुर्वेदिक में जिस तरह से आयुर्वेदिक में ट्रीटमेंट होता है, बात, कफ और पीत को ध्यान रखते हुए पेशेंट्स को मेडिसिन दी जाती है, इसी तरह होम्योपैथिक में भी मेडिसिन जो देते हैं बच्चे को या बड़ों को या बुजुर्गों को, यह उसकी शीत और हॉट पेशेंट्स को यानी कि चिली और हॉट पेशेंट्स को देखते हुए मेडिसिन यदि दी जाए तो पेशेंट्स को कंप्लीटली क्योर किया जा सकता है। जैसे Bryta carb का बच्चा बहुत ज्यादा चिली होता है, ठंड को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता और हमेशा अपने कपड़ों को कवर किए रखता है, तो उसमें पेशेंट्स को Bryta carb medicine देने की आवश्यकता होती है। बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट लक्षण आता है बुजुर्गों में यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। जिन बुजुर्गों को बहुत ज्यादा कफ और खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, स्पेशली जब बुजुर्ग हो जाते हैं, कफ और से बहुत ज्यादा परेशान होते हैं, खांसी बहुत ज्यादा चलती है, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। अमोनियम कार्ब के साथ इसकी तुलना की जाती है। यदि बुजुर्गों को खांसी चल रही है तो अमोनियम कार्ब के साथ इसकी तुलना की जाती है। दोनों मेडिसिन एक साथ आप यूज कर सकते हैं, काफी अच्छे और काफी इफेक्टिव रिजल्ट आपको देखो देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट लक्षण आता है प्रोस्टेट में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब 60 ईयर से एज धीरे धीरे करके ऊपर बढ़ना स्टार्ट होती है और प्रोस्टेट की प्रॉब्लम्स स्टार्ट हो जाती है तो उस कंडीशन में Bryta carb medicine use की जाती है, काफी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। उस कंडीशन में 200 पोटेंसी में Bryta carb medicine का यूज किया जाता है। चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को आपको यूज करना है। आपकी जो प्रॉब्लम्स है धीरे धीरे करके पूरी तरह से ठीक हो जाती है।
नेक्स्ट लक्षण आता है हार्ट में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। जब शरीर पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाता और हार्ट का जो पल्पिटेशन काफी तेजी से होता है तो उस कंडीशन में Bryta carb medicine use की जाती है। काफी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं। उस कंडीशन में थर्टी पोटेंसी में यूज किया जाता है, चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में, कम से कम एक महीने तक इस मेडिसिन का यूज करना चाहिए, आपकी प्रॉब्लम जो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। दोस्तों जिस तरह से मैंने आपको लक्षण बताए हैं, इस तरह के बेलमार्क की नोट सिम्टम आपको देखने को मिल रहे हैं। बच्चों में किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम्स हो रही है, चाहे गैस, एसिडिटी, अपच, खट्टी डकार, टॉन्सिल का फूल, टॉन्सिल का फूल जाना, टॉन्सिलाइटिस का, खांसी का प्रॉब्लम होना, बार बार बच्चों को सर्दी जुकाम हो जाना, इस तरह के लक्षण आपको देखने को मिल रहे हैं। और जो मैंने शुरू में वेलमार्क की नोट सिम्टम आपको बताए हैं, तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। जैसे बुजुर्गों में मैंने आपको प्रॉब्लम्स बताई है, बुजुर्गों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि यंग एज में इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिल रही है तो आप इस मेडिसिन का यूज कर सकते हैं। अब जानते हैं पोटेंसी के बारे में कि किस पोटेंसी में इस मेडिसिन का यह अच्छे रिजल्ट्स देती है। दोस्तों वन एम पोटेंसी में इसके सबसे अच्छे रिजल्ट्स हमको देखने को मिलते हैं, पर वन एम पोटेंसी में पंद्रह दिन में एक बार इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यानी कि आपने वन एम पोटेंसी में एक सिंगल डोज दे दिया है, उसके बाद पंद्रह दिन के बाद ही आप इस मेडिसिन का यूज करेंगे। इसके बाद फिर नेक्स्ट रिपीटेशन पंद्रह दिन के बाद ही आपको करना है। दो महीने तक इस मेडिसिन का यदि आपने यूज कर लिया, फिर इस मेडिसिन की यूज करने की आवश्यकता नहीं होती। नेक्स्ट आता है 200 पोटेंसी में काफी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलते हैं, या बुजुर्गों में इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। 200 पोटेंसी में दिन में एक बार करना है पंद्रह दिन तक। इसके बाद मेडिसिन के रिपीटेशन करने की आपको आवश्यकता ही नहीं होगी। इसके बाद आता है थर्टी पोटेंसी। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सुबह, चार बूंद दोपहर में, चार बूंद रात में यूज करना चाहिए। पेशेंट्स की मेंटेलिटी और पेशेंट का बिहेवियर और पेशेंट्स की शारीरिक क्षमता के अनुसार मेडिसिन का रिपीटेशन किया जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखना है। यदि वन एम पोटेंसी में आप मेडिसिन का यूज कर रहे हैं तो किसी भी डॉक्टर की सलाह के अनुसार इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं। हमसे भी आप कंसल्ट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है। स्क्रीन में अपना व्हाट्सएप नंबर दे देता हूं, आप हमसे भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। रात साढ़े आठ बजे आप हमारी लाइव क्लिनिक ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें मैं डेली लाइव आता हूं साढ़े रात्रि साढ़े आठ बजे, और आपकी जो भी प्रॉब्लम्स होती है उससे रिलेटेड मैं आपकी मेडिसिन की जानकारी देता हूं और आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करता हूं। यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करके रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।